हेलो नमस्कार दोस्तों, नाम है मेरा बॉबी और यूट्यूब पे जानकारी देनी मेरी हॉबी। आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ, ये है एप्पल का आईपैड प्रो और ये हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। स्क्रीन साइज़ की बात करते हैं तो 11 इंच की स्क्रीन देखने को मिल जाती है। ऑपरेटिंग सिस्टम iOS 14 देखने को मिल जाता है। स्टोरेज की बात करें तो 128 से लेके 2 टीबी तक चली जाती है। 128, 256 और दो सौ छप्पन, वन टी बी, टू टी बी। अगर चार्जिंग की बात करें तो सी टाइप केबल देखने को मिल जाती है, जो कि आजकल एप्पल के सारे के सारे प्रोडक्ट में आ रही है और आगे भी एप्पल के ही उन प्रोडक्ट में आएगी। अब हम बात करें इसके स्पीकर की, तो स्पीकर बहुत अच्छे हैं और ऊपर से हमें लॉक अनलॉक का बटन देखने को मिल जाता है। और अभी तो हमने पासवर्ड डाल रखा है, ये हम खोलते हैं इसको और चलते हैं इसके अंदर। तो स्क्रीन साइज़ बहुत बड़ी है जिससे आप सारा काम आसानी से कर सकते हो। और इसमें मैं बात करें वायरलेस कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है, सेलुलर और वाईफाई दोनों वेरिएंट अवेलेबल हैं इसके अंदर। और और चलेंगे हम इसके स्क्रीन साइज़। स्क्रीन साइज़ बहुत अच्छा है, आप कोई भी चीज़ चलाते हो। ये मेरा दूसरा चैनल है, ये जिस पे मैं कार वगैरह की वीडियो डालता रहता हूँ। आपको लग रहा है प्रमोशन कर रहा हूँ, सही लग रहा है आपको। <laughs> तो हम आगे बढ़ते हैं, जिसमें हमें कार वगैरह की वीडियो देखनी है तो इस चैनल पर जा सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वैसे आप लोगों ने देख ही लिया है, सब्सक्राइब जरूर करें। और, और आगे बढ़ते हैं, इसमें हमें फोर्स टच देखने को मिल जाती है। फोर्स टच का बेनिफिट ये है कि आप थोड़ी देर तक कुछ सेकंड के लिए प्रेस करोगे तो जो फीचर आप खोलना चाहोगे वो खुल जाएगा। ये आईफोन एक्स एक्स तक आया था, लेकिन फिर एप्पल ने बाकी के फ़ोनों में बंद कर दिया था। लेकिन इसका काफ़ी अच्छा यूज़ है, जिन लोगों ने यूज़ किया है हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी इसमें आईपैड का बेनिफिट एक अलग है, आप इसको कहीं भी कैरी कर सकते हो, छोटा सा है, आप कहीं भी लेके जा सकते हो और काम अच्छे से कर सकते हो। तो ये चीज़ मुझे आईपैड प्रो की काफ़ी अच्छी लगी। कैमरा बहुत अच्छा है, अभी मैं आपको इसका कैमरा चला के दिखाऊंगा। कैमरा बहुत अच्छा है। आगे का कैमरे की बात करें, पीछे की कैमरे की बात करें तो दोनों कैमरे इसके बहुत ज़बरदस्त देखने को मिल जाते हैं। और मैं एक बार और जो इस पर आप लोग अगर कोई काम वगैरह करना चाहते हो मल्टीटास्किंग, तो वो भी आसानी से कर सकते हो, क्योंकि इसका स्क्रीन साइज़ बहुत बड़ा है तो दो तीन चीज़ें आसानी से चल जाती हैं। ये देख सकते हो, ये इसका बैक कैमरा जो कि बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है। वैसे एप्पल ज़्यादातर 12 मेगापिक्सल ही कैमरे निकालता है, लेकिन वो भी बहुत अच्छे देखने को मिल जाते हैं। आपको इसका कैमरा कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और इसकी प्राइस मैंने आपको बताई दी है, लगभग पचहत्तर हज़ार से लेके ये अलग अलग वेरिएंट एक लाख चौरासी पचासी हज़ार तक चले जाते हैं, जिस जिस हिसाब से आप जिस जिस हिसाब से आप लोग वेरिएंट लोगे। तो ये है इसका फास्ट चार्जर। बाकी आईपैड प्रो काफ़ी अच्छा है, मैंने यूज़ करके देखा है और चला के देखा है। फेस कैमरा और बैक कैमरा दोनों कैमरे बहुत अच्छे हैं इसके। और जो लोग प्रेफर करना चाहते हैं, अगर आपको देखो जल्दी जल्दी काम करना है और आप लोग जैसे ट्रैवलिंग वगैरह ज़्यादा करते हो तो आप इसको प्रेफर कर सकते हो। छोटी सी चीज़ है, आप आसानी से कैरी भी कर सकते हो, काम भी कर सकते हो, लेकिन काम के पर्पज़ से बहुत ही बढ़िया है। सब कुछ एकदम अच्छा देखने को मिल जाता है। बैटरी बैकअप भी बहुत अच्छा है इसका।
मैंने यूज़ करके देखा, बैटरी बैकअप तो आपको बताइए एप्पल की प्रोडक्ट के बहुत अच्छे आते हैं, आप लोगों ने सही सुना। और इसकी लेंथ की बात करें, सब कुछ बहुत बढ़िया है, तो आप लोग इसको प्रेफर कर सकते हो। अगर आपको ये चाहिए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप लोग जाके विजिट कर सकते हो। Thank you for watching. Next video में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें।